आज लेकर आई हूँ आपके लिए एक और जबरदस्त नैक की रेसिपी, आज बनाने वाली हूँ सोया मलाई चाप तो आप कहीं मज जाएगा और इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो उसको सब्सक्राइब भी कर दीजेगा स्वागत है आपका मेरी किचन में जहां खाना प्यार से बनता है और मैं हूँ आपकी दोस्त रूपम से दिया हलो एंड वेल्कम बैक तो माई चानल सो या मलाई चाप एक ऐसा स्नाक है जो बनाने में बहुत ही असान है बहुत ही कम वक्त में बन जाता है और खाने में इतना टेस्टी है कि सारे उंग्लिया चाट चाट के खा जाये तो आज पेश कर रहे हूं, इजिए सोया मलाई चाप की रेसिपी, तो देर के सबात किये, आईए शुरू करते हो और बनाते हैं इसे, इसे बनाने के लिए, मैंने हैं पे लिए सोया चाप, तो यह सोया चाप मार्केट में इन स्टिक्स के साथ मिलती है, और मैं इसे ऐसे स्ट स्टिक्स से निकाल लूँगी, इस निकालते वक्त अगर यह कभी तूट भी जाए तो इस फाइन बिकॉस हमें इसको बाद में कटी करना है, यह स्टिक्स से निकाल लिए और अब मैं इसे काट लूँगी, तो मैं इसको बहुत मोटा नहीं रखूंगी, नॉम्मल बाइट स जैसे होता है, बस इतना ही काटूंगी, ताकि यह मैरिनेट जब हो तो इसके अंतर बहुत अच्छे से फ्लेवर जाएं, बहुत मोटा कट होगा, तो सोया चाप अंदर से कच्छा फील होगा, तो यह चापे सारी कट गई है, और अब मैं इसे मैरिनेट कर लूँगी, मैं ल नेक्स्ट मैं डालूँगी इसके अंदर फ्रेश क्रीम, तो फ्रेश क्रीम भी मैं इसके अंदर अल्मोस्ट तीन चम्मच के राउंड डालूँगी, तो जितनी हंकड ले रही हूँ, उतनी ही फ्रेश क्रीम ले रही हूँ, नेक्स्ट मैं डाल रही हूँ इसके अंदर एक यहां मैंने लिया है अध्रक लसन और हरी मिच का पेस्ट तो यह भी मैं इसके अंदर डाल दूंगी दो चम्मच अब डालती हूं इसके अंदर कुछ मसाले सबसे पहले नमक तो मैं इसके अंदर एक चम्मच नमक डाल रही हूं एक चम्मच मैं डाल रही हूं इसके अंदर खिषबू देने के लिए मैं डाव जी हूं इसके अंदर कसूरी मेथी तो ये अंदाजन दो चम्मच मैंने इसके अंदर कसूरी मेथी डाल दिया और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह बहुत अच्छे से mix हो गया और अब डाल दूगे मैं इसके अंदर यह सोया चाप चो मैंने cut करके रखी थी तो यह सब जाएगी इसके अंदर और इसको बहुत अच्छे से mix कर लेंगे और अब इन चापों को इस marinate के अंदर आदे घंटे के लिए छोड़ दूगी तो चापे भी marinate हो गई है अब move करते हैं अपने next step की तरफ तो यहां मैंने डाला है butter और यह butter जले नहीं इसलिए मैं डाल दूँगी इसके अंदर थोड़ा सा oil यहां मैंने लिये दो प्याज और इनको मैंने पतला पतला लंबा लंबा काट लिया था यह जाएगा इसके अंदर बस इन अनियन्स को जादा cook करने की जुरत नहीं है हलके हलके से यह pink होंगे तो मैं डाल दूँगी इसके अंदर यह सोया चाप जो हमने मैरिनेट करके रखी थी यह सारी किसारी जाएगी इसके अंदर और जितना साइड में हमारा मैरिनेट लगा हुए है वो भी मैं सारा का सारा डाल दूँगी इसके अंदर अभी ग्यास का फ्लेम थोड़ा कम करती हूँ और डाल रहे हूँ इसके अपर फ्रेश ब्लाक पेपर बहुत टेस्टी लगता है इसके अपर ब्लाक पेपर तो फ्रेश ब्लाक पेपर डालूँगी साथी में डालूँगी इसके अंदर कसूरी मेथी थोड़ी सी और पहले भी डाली है हमने मारिनेट करते वक्त बट इसका बहुत चाव फ्लेवर आता है और साथ में जाएगा इसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया फ्रेश फ्लेवर के लिए हरा धनिया अब ग्यास की फ्लेम को फुल पे कर रही हूँ और इसे मिक्स करूँगी यह बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है सारे फ्लेवर एक साथ आ गया है एक एक सोया चाप पे पूरा मसाला अच्छे से कोट हो गया है और बस ग्यास की फ्लेम बंद और सीधा जाएगा यह सर्विंग प्लेट में तो मेरा प्लाटा तो हो गया है तई यार और मुझे कॉमेंट्स में बताओगे आपको यह कैसी लगी मेरे चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मैं जल्दी आओंगे अपनी अगली अमेजिंग रेसिपी के साथ तिल देन टेक केर तो मैं जल्दी आओंगे के लाइक, जल्दी आओंगे अभावे तो ह।